मान लीजिए किसी ने आपसे पूछा, ब्रह्मांड का सबसे छोटा परमाणु कौन सा है? क्या आपके पास इसका जवाब तैयार है? क्या आपने कुछ सोचा? खैर, इसका सीधा जवाब है हीलियम परमाणु। अगर आप हाइड्रोजन परमाणु कहते तो गलत होता। लेकिन क्यों? हाइड्रोजन को ब्रह्मांड का सबसे हल्का परमाणु माना जाता है, फिर भी ये सबसे छोटा क्यों नहीं है? इसका कारण उनकी संरचनाओं में छुपा है। हाइड्रोजन और हीलियम दोनों परमाणु में इलेक्ट्रॉन के लिए कई कक्षाएं होती हैं, जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एक, दो, तीन, चार, पाँच वगैरह वगैरह होता है। चूंकि दोनों परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम होती है, इसलिए सामान्य स्थिति में इन परमाणुओं के सभी इलेक्ट्रॉन सबसे निचले कक्षा में यानी न्यूक्लियस के सबसे करीबी कक्षा में चले आते हैं। Hydrogen Parmanu के न्यूक्लियस में केवल एक प्रोटॉन होता है, साथ ही कक्षा में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होता है। लेकिन हीलियम न्यूक्लियस में दो न्यूट्रॉन के साथ दो प्रोटॉन होते हैं और दो इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर घूमते हैं। इन परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स का तुलना करेंगे तो आप देख पाएंगे हीलियम में ये फोर्स का मान हाइड्रोजन से दुगना है, क्योंकि हीलियम न्यूक्लियस में दो प्रोटॉन होते हैं और हाइड्रोजन के न्यूक्लियस में सिर्फ एक प्रोटॉन है। इसका मतलब हीलियम न्यूक्लियस अपने इलेक्ट्रॉनों को जोर से खींचता है और ज्यादा नजदीक ले आते हैं, इसलिए Helium Atom में इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के करीब रहते हैं। इसके चलते Helium Atom के सभी कक्षाएं छोटे परिधि के हो जाता है, जिससे इसका त्रिज्या छोटा हो जाता है और साथ ही इसका आयतन भी छोटा हो जाता है। इसलिए हीलियम परमाणु का आकार आयतन हाइड्रोजन से भी छोटा है। एक हाइड्रोजन परमाणु का व्यास एक सौ छह पिकोमीटर होता है, जबकि एक हीलियम परमाणु का व्यास बासठ पिकोमीटर है। उम्मीद है ये ट्यूटोरियल आप में एक स्पष्ट विचार बनाने में सक्षम हो। अगर ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक देकर हमें प्रोत्साहित करें। ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।